अगर आपको नहीं पता है क्या चल रहा है तो डिस्किशन में उनकी वीडियो की लिंक मिल जाएगी वो भी चेक आउट कर लेना तो फटाफ वरसे अगे की जरनी स्टार्ट करते हैं तो पिछली लाइव स्ट्री में अपने फोर वीक कंप्लीट के स्मैक डाउन सोके और अब दूसरा पेपर व्यू एक्स्ट्रीम रूल्स आ चुका है और एक्स्ट्रीम रूल्स पेपर व्यू के लिए पैसो की तो कभी है डी अंडरो ब्रोस तो अपन आसानी से बैक्स्ट्रे देकर उनको रिन्यूव करवा लिया है और कमिस्ट्र गोल है इस बार कि अपनको एक्स्ट्रीम रूल्स पेपर व्यू में पोपुलर फाइटर है वो इस बार बुक नहीं करना है अपने पोपुलर फाइटर चल रहे है भाईसा वो अपने ही सोके याडि स्मैक डाउन सोके युनिवर्सल चैंपियन दाइड मैं अंडर्टेकर सर चल रहे है तो कमिस्ट्र गोल को अपनको प्रोवाइटी देते हुए एंड्रू ब्रोल्स अंडर्टेकर सर को इस बार एक्स्ट्रीम रूस पेपर में अपनको नहीं बुक करना है एनिवेस रोक सर है बहुत सारी अव प्रेटर ब्रांड चल रहे है उन्होंने अगर सीजनल गोल कम्प्लीट करकर ट्रोफी एक हासिल कर लिए और अपने पास नहीं है तो अपने चाहे फैन फॉलोइंग ज्यादा क्यों नहीं नहीं बन पाएंगे तो इसके फैन के साथ साथ अपर को माईजियम यह जो ट्रोफ तक जा चुकी है तो I think मुझे लगता है कि 4 star या 5 star तक यह मैच अपन को देखे जा सकता है इस पेपर व्यू में और आगे I think इनकी राइवलर भी इस पेपर व्यू में एंड हो जाएगी तो चलो यह नोर्मल मैच तो नहीं रहने देने वाले क्योंकि Extreme Rules मैच है और इनका स् इस बार Undertaker सर को अपन को बुक नहीं करना है Commissioner गोल भी तो complete करना है न ब्रो तो Self-Promo जिनकी popularity सबसे डाउन हो उनसे ही करवाते है ताकि उनकी थोड़ी बहुत popularity तो gain हो तो यहाँ पर अपन specialist बने हुए Imperial team के members लुटवी केजर जो के specialist है और अभी तक rivalry भी नहीं चल रहे है च gain सर यानि giant superstar और इसके साथ आ रहे है दब्राबा बूल रोक सर जो कि अपने smackdown के पिछले अफ्तों में इनकी rivalry चलाई थी टीब अप करकर तो इनकी against रोने वाले है Tribal Chief Roman Reigns और Omaga सर 101 family के members मिड कार बैच भी अपने select कर लिया है तो second अपन self promo करवा सकते है जो उन सेना से लेकि सीना अपनको बोल भी रहते हैं कि अपनको कोई match नहीं दे रहे है ओके तो इस बार अपन सीना से charity करवा लेते हैं by fan following बीच है ना number one ranking बीच है और trophy बीच है next midcard match tag team रहेगा लेकिन only tag team नहीं यह tag team championship match रहने वाला है Jimmy Usoz versus Giants Obas and Sanky के बीच में ब्रोस और यह match by extreme rules match रहने वा होगा इनकी rivalry भी चल रहे है और title match भी आपर अपन own रखने वाले है rivalry इनकी level 2 पर है देखते हैं कैसा यह match लेकर जाते हैं extreme rules पे-per-view में तो next अपन प्रोमो बुक करते हैं यह भी अपन self promo book कर देते हैं और यह प्रोमो बुक करने आ रहे हैं अपने space list बैट रिडर तो हमने दो-दो self promo book कर दिया है क्योंकि seasonal goal भी अपनको इसके साथ साथ देखते हुए चलना पड़ेगा चलो भाई next midcard match रखते हैं और यह रखते है भाई अपन woman title match निकी एसेच वसेज रिया रेपली के बीच वे ओके और next next promo रहने वाला एंडरो ब्रोज अपनी जो सस्ती superstar as backdowns हो okay आप बार ही आती है भाई man events की तो man events मैंने सोच रखा है man event होगा solo sikoo vs kodi roots का इनकी rivalry भाई level 4 पर है और extreme rules में I think यह complete हो सकती एंडरो ब्रोज और यह match अपन करवाने जा रहे है backstreet's brawl match man event भाई पैसे 90,000 dollar खर्च हो रहे हैं पर मैंने सोच ही रखा था कि इस बार मैं backstreet's bra match तो करवाऊंगा ही ताकि fan following कुछ जादा है ठीक है और आपन नेंबर वन ranking पर ही बने रहे ओके तो final अपने यह आज extreme rules पेपर विव सो की booking कर दिया है कुछ गड़बर ही लग रहे है केंडो ब्रोज क्योंकि मुझे कोई भी ऐसा chance नहीं चोड़ना है कि मैं ranking 2 पर जाओ ठी principle है तो यह मैच अपन रखते है ब्रोज फॉल्स काउंट एनिवेर मैच हाँ इसमें थोड़ा चेंजमेंट रखते है फॉल्स काउंट एनिवेर मैच अब मेरको एकदम clear लग रहा है और मैच की rating I think मुझे फिर से नंबर वन ranking पर लेके जा सकती है booking complete करते है तो एक बार फिर मैच है इंटर कॉंटिनेटल चेंपियंशिप मैच और वो भी वाइपर वर्सेज ओल्माइटी बोबी लैसली के और इनकी राइवल्री एंडरो ब्रोज लेवल 4 पर है तो अफ्कोस इसको अपन स्पेक्टेड करेंगे एक्स्विम रूल्स पेपर व्यू में I think मुझे लग चलो भाई लेवल 4 की राइवल्री बिल्ड अप है और इसी पर एक्स्ट्रीम रूल्स पेपर व्यू में अपने ये राइवल्री इसी के लिए ही बिल्ड अप की थी तो फर्स्ट रॉफ ओल बोबी लैसली ओल्माइटी आ रहे है चलो स्किप करते है और भाई देखते है र इंटर कोर्टिरेटल चैपियल्शिफ ओपनर मैच है अपनको अच्छा खासा रेटिंग दिजाए फैन फूलोविंग भी इससे अच्छी खासी आ जाएता कि अपन रैंकिंग फस्ट पर बने रहे है ओके तो बैच भी हो चुका है स्टार्ट और ये अपने एक टील्सी लेगा और इस बैच की रेटिंग जादा लेकर आएगा जितने जादा लबा बैच चले और इस पर ओमजी मुवमेंट्स देखने को बिले उतना अपने लिए अच्छा है क्योंकि इनकी राइवल्री लेवल 4 पर भी है ओडियंस ने कफी अपनने हाई भी बना कर रखी है ए भी 5 स्टार चली जाए यानि लिजिंडरी मैश दे जाए तो और भी खतर राख हो जाएगा अपने लिए स्टिल स्टेप्स का यूज बुझे डिस्क्वालिफिकेसर ओफ रखने के बात तो मुझे लगता है बाई स्टिल स्टेप्स का यूज ना करे तो फिर क्या ही बात य डिस्क्वालिफिकेसर ओफ कर दो आप तो स्टिल स्टेप का सूपरस्टार यूज करेगा ही कंप्यूटर वसस कंप्यूटर करवा रहे हो तो और अगर अंडुर ब्रोज आपके मन में यह डाउट आ रहा है कि मैं इसको एंडुर डिवाइस पे कैसे प्ले कर रहा हूँ तो फटावर्स से करो एंडुर ब्रोज 500 लाइक्स तब मैं यह रिविल्स कर दूगा कि एंडुर डिवाइस में कैसे प्ले कर रहा हूँ वाइपर ने लेडर सेट कर दी है बोबिल एसली स्टिल श्यर लेकर आए है टील सी मैच है तो अफकोस बाइट टेबल्स लैडर स्यर्स क तो यूज करेंगे कभी तो टील सी मैच होगा और वाइपर फुल तरीका खताना तरीका से डोबिडेट कर रहे है एंड ब्रोज किसी के पास भी सिगनेचर फिनिशर नहीं आई है पर अगर रेंडी ओटन्स लगातार ऐसे ही डिफीट करते रहें एंडुर ब्रोज तो इनक फुली टील सी टेबल्स लेडर और शेयर मैच हो जाएगा वो भी लेसली हा टेबल्स आरे या केंडो स्टिक लेने आए है और दूसरी लेडर उठा लिए बाई वाइपर ने अटेक भी क्या अब दूसरी आ रहे है बाई लेडर्स तो फटाक सी बेरेस सब्सिन को सैट कर ल एकदम रियल वाली तो नहीं लगी मुझे लेडर्स के उपर क्या लगता है कौन जित जाएगा वाइपर या ओल्माइटी बोबी लेसली वापस ले लेंगे अपना चैप वाइपर ने बाई लेडर सेट करकर बैल्स को निकालना स्टार्ट कर दिया है एक फिलप कर दिया है वाइपर ने पर अभी तो आई तिंग बोबी लेसली भी फिल कर लेना तो कोई दिक्कत दी है लास्ट के जब दो मैच फिल करना रहेगा ना वो इच चैंपियन डिसाइड करेगा अगर लास्ट के दो वाइपर के हाथ में आए तो फिर इजली वाइपर अपना टाइटल र एंड्रो ब्रोस तो मैच की रेटिंग की तो मुझे ज़्यादा टेंशन है नहीं उपर से अपने TLC बैच भी लगाया है तो आई तिंग 4 स्टार से तो रीचे जाने वाला है नहीं मैं पहले ही प्रेडिक्ट करके बैच चुका हूँ एंड्रो ब्रोस लेडर दुबारा से स हो चुके पर ओल्माइटी क्या कर रहे है डेमेज देंगे क्या सिगनेचर है बोबी के पास पर रेडि के पास भी सिगनेचर थी पर उन्होंने स्ट्रेमिना में यूज कर लिया है कोई नहीं थोड़ा सा हो डेमेज और रेडिक्ट के वाइपर के पास फिर से सिगनेचर डी अब रिंग के अंदर बसड़ बच चुकी है भाई अस्टन्ड तो नहीं हुए है वाईपर पर रिंग के भार जा चुके है बोवी लेडर सेट और भाई साब आई तिंग अब वो फिलप करना स्टार्ट कर दिया एक तो रेडियोटर ने कर दिया था दूसरा बोवी लेडर्स से नीचे OMG moments डाल देते अब वाईपर के पास सिग्रेचर आचो की है पर दोनों के पास रेजिलेंची है तो मैस थोड़ा ओर लंबा भी चलेगा बाई सूपलेक्स डेमेज तो बराबर का दे रहे है बाई बोवी लेसली और वाईपर आपस दोनों ही पर मुझे लगता है कि इसमें मुझे चांसेज लग रहे है कि वाईपर इस मैच में जीच जाएगा और रीटेन कर लेगा अपने बैल्ट ओल्माइटी के खिलाफ पर फिलाल भाई मेरी बात का कटाक्स पक्स में एंस्वर देते हुए रिप्लाइ करते हुए बोबी लैसली स्टील चेर लेकर आए कि उनको अपन ऐसे हलके में नहीं ले सकते बाई बोबी लैसली को बोबी के पास एक फिनिसर आच चुकी है बाई रिवर्स पर रिवर्स डोमिनेट करना स्टार्ट कर दिया बोबी लैसली ने बाईस अब यह सुपलेक्स वो भी लेडर स्क्यू उपर ओपी यार अभी लेडर सैट करने की कोशिस कर रहे थे बोबी लैसली पर साप लेटा हुआ है ना यार कमबेक किया बाई सापने भी अब साप के पास बस फिनिसर साथ जाए दस ले ओलमाइटी को तो आई तिंग न्यू चैम्प ओलमाइटी को नहीं बनने देंगे रिवर्स किया है सुपलेक्स देरे की ट्राइमे थी बट वाइपर ने रिवर्स कर दिया है क्या कर रहे है स्पियर नहीं दे रहे ओलमाइटी और ये ओलमाइटी को मेंगा पड़ेगा भाई सापको अंटर रस्टमेट क्या ओके नहीं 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 क्या फिर से तैयार है बाई स्पियर देरे के लिए फिर से बना कर दिया कुस्तो गलिच कुस्तो गड़बड़ी है बाई आपर तो लेटीश पीर नहीं दे पा रहे है दो फिर से लेडर के उपर जा चुके है क्या कर रहे है फिलप कर दे रेडियोटर 1221 पाई सिर्फ 15 फिलप करने जीए नीज देखने को मिल सकता है एक बाकी है वाइपर का काड कर दिया भाई साप अपने बिल्व बारी रह चुका बिलके अ इस तर कंटनेंटल चिंपियन धी ओमाइटी बाबी लापी और वाई फाइनली फाइफ स्टार के रेटिंग लिजंडरी मैच अपना ओपनर मैच क्योंकि इनकी राइवल्री लेवल फोर पर थी तो फाइव स्टार लेजंडरी मैच गया बाई अपना एक्स्ट्रीम रूल्स इस वज़े से मैं इस बैच को बचा कर रखा था एक्स्ट्रीम रूल्स पेपर व्यू के लिए पॉपलेटी गें की है बाई इंपिरियर के मेंबर्स लुट्विक ने अपना मीड कार्ड सिमुलेट करते है फटाक से देखते है यह गिता स्टार लेगा इस फोर स्टार तो जा रहा है च्रिये रो ब्रोस क्या लगता है केंसर और रोक सर जित गए है पर थ्री स्टार राइवलरी इन की बिलडप की थी अपने रोक सर और रोमन की बट कोई नी थ्री स्टार भी ठीक है अपना ओपनर मैच यार फाइफ स्टार लीजेंडरी दे गया ना 5000 फैन बस एक सेकिंड मीड कार्ड वैस अपना थोड़ा थ्री स्टार गया पर कोई दिक्रती है अब यह मीड कार्ड वैस देखते लेते हैं ब्रो यह टाइटल मैच है देखते इसमें से कौन जीत कर जाता है इतिक फॉर स्टार तो देना है चाहिए बाई यह भी लीजेंडरी बाकस अब क्या बताओ भाई यह अपर अपन मैन इविंट मैच रख देते तो भी वाई अपने एक ही सीजन में एक्स्ट्रीम रूल्स पेपर व्यू में दो-दो मैच फाइफ स्टार देकर जा रहे है देखरो एड्रो ब्रो अपने जीम बनेंगे तो भाई ऐसा ही चलने वाला है कुछ ज्यादा देए बाई 1000 डोलर लेका है मुझे लगा कुछ ज्यादा लेका है कि कोई दी कर्दी खाली पड़ा था पर ने बुक कर दिया और मेरी बाकी की जो बची होप है वो भाई मैन इविंट की उपर एंड्रो ब्रो मेरे दो मैच इस तो फाइफ स्टार लिजेंड दे कर जाता है आई होप इनकी राइवल्री रेवल 4 पर चल रही है यह भी लिजेंडरी दे जाए बैक्स्रेज ब्रोल मैच उपर से अपने लगा है था खर्चा किया था बट यार फोर स्टार होप थी फाइफ स्टार दे कर जाए पर एडिवेज अपना एक्स्ट्रिम रू आउट राइवल्री बिल्डप कर यह स्टेपनी मिकमैन भी मिड़ कार्ड मैच देखते है बाई अपना सेकिंड मिड़ कार्ड फाइफ स्टार दे गया है लिजेंडरी मैच यह भी फोर स्टार अपना थ्री स्टार था एडिवेज अभी तो मुझे लगता है एक्स्ट्रीम एक मिड़ कार बैच ही भाई त्री स्टार गया था मुस्ताफा लिजित गए यह भी फोर स्टार देखर गए है एल्डो वरोस देखरे हो सैल प्रोमो बुक किया है मिज का स्टैपनी मिकमैन सीजनल गोल भी कम्प्लीट कर रही है मैन इवेंट मैच देख लेते है रो का एलि मैच टाइटल मैच था भाई यह भी थ्री हैड हाप स्टार ओके अपना तो फैस्ट्रा दा कोई दिक्कत दिया है बस ऑपनर मैच और अपना मेनिवेंड मैच अच्छा जा राची है मैच की रेटिंग तो वैसे अपनी हाइच चली जाएगी फैन फॉलोइंग से या बस यह हाइप मेर को बचा कर रखनी थी और यह क्या काड करवा दिया सोन्या डेविल ने भाई टू स्टार एक्स्ट्रीम रूल्स पेपर व्यू में वो भी यह तो गलत चीर हो गया भाई सोन्या डेविल के साथ त्री स्टार नेक्स्ट मीड कार मैच देखे गए है और प् बिल्कुल ही नहीं किये देख रहे है अपन ने तो बाई बाड़ी लगा दी थी पैसो की फोर एड़ आप स्टार देगया बाई क्लासिक मैच चलो मैंने वेंट नहीं जत रख ली सोन्या डेविल की डबलू सी डबलू और देख लेते है जैविर वूट्स क्या कर रहे है ए दीरे दीरे पर सबसे जीए मोर्स की राइकिंग वे सबसे नीचे जो है रहा वो जैविर वूट्स ही बढ़े है एंड्रोब्रोस टू एड़ हावस्टार ओके चलो नेक्स्ट आगे भरते है फटाक से देखते है बाई उस बार की जो अपना एक्स्ट्रीम रूल्स मैच की जो बुकिंग थी ना खतरनाक ओपी थी बाई साब दो-दो मैच लिजन्डरी गहीं अपने चलो नेक्स्ट नेक्स्ट रिडिकार्ड बैच फटाक से देखते है ड्रोब्रोस डब्लू सी डब्लू जैविर वूट्स मेरे सबसे इनको सेकिंड रेंक पर भी लेकर आ जाए ड बट यह तो फोर्थ रैंक से नीचे हटी नहीं रहे है अगर इससे भी ज्यादा रैंक होती तो मेरे सबसे वहाँ पर चलते तो यह आज की रेटिंग अंडू ब्रोस इंजर्ड देख लेते हैं कोई भी नहीं हुआ है राइवल्री अपनी बिल्ड अप हो चुके एक टैग में कें रोक वसेज ट्राइबल चिपोबागा सर के बीच वे ठीक है इंजर्ड कोई नहीं हुआ अच्छी बात है बस यहीं चाहता था इंजर्ड नहीं और इस बार तो भाई अपने सोके व्व उनिवर्सल चैंप अंडर्टेकर सर भी परफॉर्म नहीं कर रहे थे कमिस्नर गोर को भी अपन को कंप्लेट करना था और भाई साब बेपर व्यू में अपने प्रोफिट नहीं कमाया बस लोस में गया है वो भी 40,000 डोलर के कोई दिका दिये बस फैंस आ जाए अपने 3,000 डोलर का प्रोफिट कर लिया है बाई स्रेव बिक बैने रेटिंग भले ही कमाये बैस उनको प्रोफिट होना चीए सोने डेविल सोने डेविल भी भाई प्रोफिट में चल रहे है बाई पेपर व्यू आता है तो अब मुझे बस ऐसा लग जाता है कि मुझे पैसे परनाग बनाना है डबलू सिट जैविर वूर्स भी बाईसा प्रोफिट में चल रहें 55,000 डोलर में देख रहे हो चलो कमिशनर गोल कम्प्लीट किया तो अपनको एक सूपर स्टायर ट्रेनिंग एक पावर कार्ट मिल चुका है तो एक्स्ट्रीम रूल्स पेपर व्यू खत करनी है अब आने वाले स्बैकडाउं सो में अच्छे-च्छे मैंसे बुक करने और नहीं राइवल्री अपनको बिल्डप करनी है तो फिपलेच सर्ज का बैसे जा गया है यह बोल रहे है कि अपने जो मैच अपने बुक किये थे अपने एक्स्ट्रीम पेपर व्यू में वह बहुत ही खतरनाक थे लेकिन एक अपना मीड काड मैच है ना वह फाइव स्टार चला गया ना इस वज़े से बोल रहे है थोड़ा ध्यान दो बागी आपका जो सो बुकिंग थी वह ओपी थी अबागा सर का पैसेज है यह बागा सर क्या बोल रहे है तो बागा सर ने अपन टाइटल मैच तो अफकोस इनकी राइवल्री आगे भड़ी है तो अफकोस इनकी राइवल्री भाई आगे बिल्डप करनी है तेक टिम चैंपियनशिप के लिए तो शोर सेंकि आपको आपको जरूर टाइटल बैस दिया जाएगा उसोस के अगेंस्ट ओके चलो एक पेपर प्रोमों से जो पॉपुलर्ट इंक्रीज होती है न वो यह कार्ड्स यूज करने के बाद वो डबल हो जाएगी नेक्स्ट ब्रोंज कार्ड है वो अगर इस कार्ड को अपन यूज करेंगे तो यह 500 के लिए जो भी फ्री एजेंट सुपरस्टार आएंगे उनमें से 20% less उन अपने सोबे हाइर भी करने है और यह जो कार्ड्स है अपने को 25% less देगा यहनि कम पैसों में अपने पास ने सुपरस्टार को अपने स्मेकडाउ सोबे हाइर कर सकते है तो अफकोस अपन यही पावर कार्ड्स लेने वाले है अब हैना अन्डू ब्रोंज अपन को 25% less में फ्री सुपरस्टार अपन को मिलने वाले है जिनके भी कोस्ट जादा रहेगी तो अल्मोस्ट उनकी कोस्ट 25% less हो जाएगी और पाच अफतों के लिए अन्डू ब्रोंज 25% less में अपन को फ्री एजेंट्स मिलने वाले है और मेरे को जैसे ही कोई बैस्ट पूपूलर सुप स्टार देखने को मिलेगा अफ्री एजेट्स में तो अफ्कोस में उसको हाइर करूँगा यूगी पैसो की तो टेंशन है नहीं मेरे पास तो चलो एंडू ब्रोंज आज का माई जियम एपिसोड आपको पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो क्या करना आपको लाइक करन उस वीडियो पर 5 Android लाइक करवाईए तो फिर मैं रवियल्ज कर दूगा कि मैं Android डिवाईज में कैसे वीडियो देखना चाहते हो तो फॉताफर सी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसके साथ साथ अगर आपने प्रिवियस माई जीएम एपिसोड मिस किये है तो वो स के लिए बाबाई टेक्टियर